investmentclasses में आप सभी का दिल से बहुत बहुत स्वागत है। सो दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे कुछ इंपॉर्टेंट स्टॉक के बारे में, उनसे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ को हम डिटेल में कवर करेंगे। सो स्टॉक में से कोई भी स्टॉक आप लोगों के पास है किसी भी लेवल पे, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। सो सबसे पहले हम बात करेंगे Nazara technology limited. So Nazara technology limited की बात करें तो वाकई दोस्तों बहुत ही शानदार नज़ारा हमें देखने को मिला, लगभग दस साढ़े दस परसेंट के धमाकेदार तेज़ी। और अगर हम इस तेज़ी की बात करें तो ये सिर्फ आज ही के दिन की तेज़ी नहीं, अगर आप पिछले दो दिन की भी परफॉर्मेंस को देखोगे तो लगभग आपको दोस्तों सिक्सटीन से लेके सेवनटीन परसेंट के बहुत ही धमाकेदार तेज़ी देखने को मिल जाएगा। तो स्टॉक में जो इतने गजब के आपको तेज़ी देखने को मिला पिछले, अगर हम फ्राइडे के दिन की भी बात करें या फिर आज के दिन पे दस साढ़े दस परसेंट की तेज़ी की बात करें, सो इसके पीछे का रीज़न क्या है? सो इसके पीछे का रीज़न की अगर हम बात करें तो बहुत ही बड़े पॉजिटिव धमाकेदार न्यूज़ निकल के आ चुका है इस कंपनी के लिए भी और इस कंपनी के जितने शेयर होल्डर हैं उनके लिए भी। सो न्यूज़ क्या है? सो न्यूज़ की अगर हम बात करें, सो निखिल कामत जी, इनका नाम तो आपने ज़रूर सुना होगा, जो कि ज़ेरोधा के फाउंडर है। तो आज ही के दिन आपने देखा होगा स्टॉक बारह परसेंट के तेज़ी के साथ आज ही के दिन फोर सितंबर कंपनी एक फिफ्टी टू वीक हाई अचीव किया, ऑल टाइम हाई तो बहुत ही दूर है अभी भी। तो उसके पीछे का रीज़न है कि कंपनी ने यानी कि निखिल कामत जी ने लगभग हंड्रेड करोड़ के इन्वेस्टमेंट किया इस कंपनी के लिए। नो डाउट जो इन्वेस्टमेंट उन्होंने किया वो लॉन्ग टाइम के लिए किया, फिर भी इस कंपनी के ऊपर इतने अनसर्टेनिटी होने के बाद, इतने मतलब एक बहुत बड़े नेगेटिव पॉइंट अभी अभी हाल ही से इस कंपनी ने गुजरा, उसके बाद भी निखिल कामत जी ने मतलब हंड्रेड करोड़ के इन्वेस्टमेंट किया, जो कि एक बहुत बड़े धमाकेदार पॉजिटिव न्यूज़ तो ज़रूर है। क्योंकि हाल ही में आपने देखा होगा सरकार की तरफ से बहुत ही बड़े नेगेटिव न्यूज़ आया था गेमिंग कंपनी, मतलब पूरे गेमिंग इंडस्ट्री के लिए कि जितने भी गेमिंग कंपनी है तो उनके ऊपर ट्वेंटी परसेंट के और जीएसटी मतलब हमें लगाते हुए देखने को मिला, मतलब आप बोल सकते हो प्रॉफिट गेनिंग के ऊपर, जो कि बिल्कुल भी अच्छे साइन नहीं है, जिनके चलते कंपनी की इनकम के ऊपर बहुत बड़े इंपैक्ट आपको पड़ते हुए देखने को मिल जाएगा। जिनके चलते जैसे ही न्यूज़ आया था स्टॉक में लगभग एक ही दिन में बहुत बड़े गिरावट भी होता है। सो नो डाउट सिर्फ नज़ारा टेक्नोलॉजी जितने भी गेमिंग वाले कंपनी पूरी इंडस्ट्री में हमें बहुत बड़े मतलब बहुत बड़ा गिरावट आया था। उसके बाद जो स्टॉक में एक फ्लैट पैटर्न और फिर जो स्टॉक में कमबैक तेजी पकड़ा, उसके पीछे का रीज़न है कि फ्राइडे के दिन एक अनाउंसमेंट आया था कि निखिल कामत जी ने हंड्रेड करोड़ के इन्वेस्टमेंट इस कंपनी मतलब गेमिंग इंडस्ट्री के जो कंपनी है नज़ारा टेक्नोलॉजी, इसके ऊपर दोस्तों लॉन्ग टाइम के लिए इन्वेस्टमेंट करते हुए देखने को मिल रहा है। सो नो डाउट ये जो न्यूज़ है ऑब्वियसली मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है, बहुत ही धमाकेदार न्यूज़ होगा, तभी तो इस न्यूज़ को आज के दिन दस बारह परसेंट की तेज़ी के साथ बाजार ने अप्रिशिएट भी करते हुए देखने को मिला। सो इस न्यूज़ के बाद इतना ही कहना चाहूँगा कि नज़ारा टेक्नोलॉजी में किसी ने अगर टॉप पे खरीदा और हाल ही में जो सरकार की तरफ से जो नेगेटिव न्यूज़ देखने को मिला था, तो, तो यानी कि जो निखिल कामत जी है उनको अच्छी तरह से पता है कि ये कंपनी जो दिक्कतें अभी देखने को मिला था सरकार की तरफ से, तो ये शॉर्ट टाइम का था और ये कंपनी आने वाले लॉन्ग टाइम में बहुत गेमिंग इंडस्ट्री में बहुत ही शानदार परफॉर्मेंस देने वाला है। ऑब्वियसली गेमिंग जो इंडस्ट्री है वो लॉन्ग टाइम में ग्रो बहुत ही अच्छे करने वाला है, जिनके चलते नरा-, नज़ारा टेक्नोलॉजी भी एक अच्छे परफॉर्मेंस देने वाला है, जिनके चलते ही दोस्तों निखिल कामत जी ने इतने बड़े इन्वेस्टमेंट किया। तो इतना ही कहना चाहूँगा, अगर आप किसी ने टॉप पे खरीदा तो इस बड़े न्यूज़ के बाद आप मतलब बिंदास होकर होल्ड करके चल सकते हो, तो डेफिनेटली ये कंपनी लॉन्ग टर्म में आपको कम बैक करते हुए देखने को ज़रूर मिल जाएगा। इसके बाद किसी को फ्रेश एंट्री लेनी है तो ब्लाइंड ही जाके खरीद मत लेना। हाँ, किसी के टॉप पे वो तो बिंदास होल्ड करें। अगर आपको एवरेज और फेस बाइंग करनी है तो कंपनी के क्यू टू के नंबर देखना, क्यू थ्री के नंबर देखना, उसके बाद चाहो तो आप इसके बारे में डिसीजन ले सकते हो, क्योंकि जो सरकार ने डिसीजन लिया उसके बाद कंपनी के इनकम में कितने बड़े इंपैक्ट आता है, तो प्लीज़ उसको देख लेना। उसके बाद चाहो तो आप इसके बारे में फ्रेश बाइंग और एवरेज के लिए आप अपना डिसीजन ले सकते हो। लेकिन कंपनी की बात करें बिजनेस वाइज लॉन्ग टाइम के लिए अच्छे कंपनी हमें देखने को मिल जाते हैं। देन नेक्स्ट स्टॉक है हमारा, सो एक धमाकेदार chemical company Fineotex chemical limited. So Fineotex की बात करें आज के दिन बहुत ही शानदार हमें तेजी देखने को मिला, लगभग नौ सौ नौ परसेंट की तेजी। और अगर हम इस तेजी की बात करें सिर्फ आज ही के दिन नहीं, पिछले कुछ दिनों से अगर आप इस स्टॉक के परफॉर्मेंस को देखोगे, पाँच दिन में लगभग ट्वेंटी परसेंट, एक मंथ की बात करें thirteen to fourteen percent, six month की बात करें तो लगभग फोर्टी सिक्स परसेंट की तेजी। और इस तेजी पहले इतना देखने को मिला था, उसके बाद फिर से थोड़ा बहुत नर्वसनेस, थोड़ा गिरावट, और फिर से स्टॉक में पिछले कुछ दिनों से दस या बारह दिनों से एक अच्छे खासे डेली बेसिस पे इन स्टॉक में हमें तेजी बनते हुए देखने को मिला। और ये जो तेजी आपको इतने बड़े जो सौ तेजी देखने को मिल रहा है, तो उसके पीछे का रीज़न भी आपको पता है, दो रीज़न है। पहला रीज़न की बात करें जो कि हाल ही में आपने देखा, सो इस सिर्फ इस कंपनी के लिए नहीं, जितने भी केम-, पूरे केमिकल इंडस्ट्री के लिए आपने देखा हाल ही में एक बहुत बड़े रिपोर्ट आए थे। रिपोर्ट के जरिए वो था कि केमिकल इंडस्ट्री में जो हमें स्लो डाउन अभी तक देखने को मिला यूरोप और यूएस जैसे कंट्री से, तो अभी कुछ ही दिनों के अंदर सॉर्ट आउट हो जाएगा। उसके बाद धीमे धीमे करके फिर से इन कंपनी के डिमांड अच्छे खासे आने वाले हैं और इस कंपनी के फिर से आपको अच्छे खासे कमबैक देखने को मिल जाएगा। सो इस रिपोर्ट के चलते ही सारे केमिकल स्टॉक में आपने देखा होगा, अगर आप दस दिन के टैग रिकॉर्ड मतलब दस दिन के रिकॉर्ड देखोगे तो आपको बहुत ही अच्छे तेजी देखने को मिलेगा। तो जिनकी वजह से इन स्टॉक पर भी हमें बहुत ही शानदार पार्टिसिपेंट किया। ये तो कोई पहला रीज़न। अगर हम बात करें दूसरा रीज़न की, तो कंपनी के क्यू वन के नंबर, जो कि इससे पहले भी मैंने इस पॉइंट को नोट डाउन किया था, तो प्लीज़ दोस्तों इस पॉइंट मतलब जिन्होंने देखा भी होगा उस पॉइंट को तब भी स्किप मत करना, क्योंकि आप अगर कंपनी के क्यू वन के नंबर को देखोगे तो आपको, अगर आप वैसे देखोगे तो आपको ऐसा लगेगा चलो ये तो ईयरली बेसिस भी डाउन है और क्वार्टरली बेसिस भी कंपनी के इनकम डाउन है। तो दोस्तों ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। जिसे कहते हैं कि इस नंबर को देखने से पहले, इस नंबर को जज करने से पहले आपको सिचुएशन समझ में आना चाहिए। इस टाइम पे आपने देखा होगा क्वार्टर फोर क्वार्टर वन के जो केमिकल पूरी इंडस्ट्री के कंपनी के जो नंबर आए थे वो क्वार्टरली ईयरली आप किसी भी बड़े केमिकल कंपनी के नंबर उठा के देख लो जो कि सबसे बड़े कंपनी है, उनके नंबर भी इस क्वार्टर में ईयरली क्वार्टरली दोनों बेसिस मैसिव गिरावट था, बहुत मैसिव। चाहे अगर आप बात करें दीपक नाइट्रेट के, आरती इंडस्ट्री के, एस एफ के, पीडीलाइट के और भी जो बड़े बड़े कंपनी है फाइन ऑर्गेनिक के, सभी के नंबर क्यू वन बेसिस पे, ईयरली बेसिस पे बहुत ही ख़राब देखने को मिला। उसके कंपेयर में देखोगे तो जो फिनोटिक्स के नंबर है वो दोस्तों हमें अच्छे देखने को मिला। ये तो गई कंपनी की इनकम के बाद। अगर कंपनी के प्रॉफिट की भी बात करें तो प्रॉफिट तो कंपनी ने अच्छे प्रॉफिट दिखाया, क्यू ऑन क्यू बेसिस पे फ्लैट और ईयरली बेसिस पे बहुत ही अच्छे कंपनी ने प्रॉफिट दिखाया। और इसके तो मतलब बहुत सारे लोगों के दिमाग में एक क्वेश्चन मार्क आ रहा होगा कि बाकी केमिकल कंपनी के नंबर क्यू वन बेसिस पे ईयरली बेसिस पे बहुत ज़्यादा डाउन था, लेकिन अगर हम फिनोटिक्स मतलब फिनोटिक्स केमिकल लिमिटेड की बात करें तो इसके नंबर हमें अच्छे देखने को मिला और बाज़ ने उस नंबर को नेक्स्ट दिन अप्रिशिएट भी किया था। और मैंने आपको कहा भी था ये तेजी यहाँ पे रुकने वाले नहीं है, आपको आने वाले टाइम में कभी ना कभी ज़रूर देखने को मिल जाए, क्योंकि इस कंपनी ने मतलब सबसे बेस्ट नंबर दिखाया अगर हम पूरे केमिकल कंपनी को साथ कंपेयर करें तो। तो फिनोटिक्स ने इतने शानदार नंबर क्यों दिखाए, उसके पीछे का रीज़न है दोस्तों इसकी जियोग्राफिकल प्रेजेंस। अगर आप इसके एक्सपोर्ट की बात करें, सिर्फ 27% कंपनी के इनकम जनरेट होता है बाहर कंट्री से, यूएस, थाईलैंड और बाकी और भी कंट्री को देख पा रहे होंगे, और मैक्सिमम लगभग 73% इनकम सिर्फ इंडिया से आता है। तो जिनके चलते कंपनी के इंडिया में तो ज़्यादा दिक्कतें हैं नहीं, जिनके चलते कंपनी के जो इनकम है यानी कंपनी के नंबर है, इस कंपनी के नंबर में ज़्यादा दिक्कतें हमें देखने को नहीं मिला, क्योंकि कंपनी के मैक्सिमम इनकम हमें इंडिया से ही आते हुए देखने को मिल जाते हैं। सो फिनोटिक्स की बात करें दोस्तों, इस कंपनी आप देख पाएंगे पाँच पाँच साल में छः सौ छः सौ परसेंट और स्टॉक फिर से अपने टॉप के आसपास जाते देखने को मिला। सो यहाँ तक तो हमें समझ में आ गया कि कंपनी के नंबर क्यों अच्छे आए थे और स्टॉक क्यों भाग रहा है। अब स्टॉक कहाँ तक जा सकता, मतलब नेक्स्ट टारगेट क्या रहेगा। सो वैसे अगर देखा जाए तो बहुत ही छोटी कंपनी है और छोटी कंपनी में कोई दोस्तों वो नहीं, आपने देखा एक दिन में स्टॉक नौ परसेंट भागा, दस परसेंट भागा। तो इस, इस छोटी कंपनी के टेक्निकल को अगर आप देखोगे तो मतलब एक नेगेटिव न्यूज़ आया ना तो सारा टेक्निकल ब्रेक हो जाता है। तो फिर भी अगर मैं अपने हिसाब से बात करूं तो ये जो तीन, तीन सौ पचास के जो लेवल है, थ्री फिफ्टी के लेवल, अगर उसी के करीब है, इसको ब्रेक कर दिया, उसके ऊपर कुछ दिनों तक ट्रेड करें तो आप डेफिनेटली बोल सकते हो कि जो इसके ऑल टाइम हाई है चार सौ नौ के आसपास, उसको भी वो ब्रेक करके पाँच सौ के करीब आपको जाते हुए देखने को ज़रूर मिल जाए। कंपनी बहुत छोटी है और बहुत ही ज़्यादा वोलेटाइल वाला स्टॉक है, तो ब्लाइंड जाकर खरीद मत लेना, क्योंकि जब ये गिरता है आप देख पाएंगे आपकी हालत ख़राब कर देगा, अस्सी अस्सी परसेंट गिरता है। यहाँ पर भी स्टॉक पचास परसेंट गिरा था। तो क्यू टू के नंबर देखना, उसके बाद ही चाहो तो आप इसके बारे में डिसीजन ले सकते हो। देन आखिरी स्टॉक है हमारा फाइन ऑर्गेनिक लिमिटेड। इस स्टॉक की भी बात करें तो वो रिपोर्ट आने के बाद जो केमिकल इंडस्ट्री से जो पॉजिटिव न्यूज़ देखने को मिला था, उसके बाद इन स्टॉक में भी थोड़ा बहुत पॉजिटिविटी मतलब थोड़ा बहुत हरियाली देखने को मिला हमें। अगर आप इसके एक मंथ के परफॉर्मेंस की बात करें तो जैसे मैंने आपको कहा एक मंथ तो नहीं, दस बारह दिन पहले जो रिपोर्ट आया था उसके चलते हमें स्टॉक में कम बैक देखने को मिला। सो फाइन ऑर्गेनिक की बात करें, एक अच्छे तेजी के बाद स्टॉक एक अच्छे गिरावट के बाद एक अच्छे कंसोलिडेशन में स्टॉक क्रिएट कर रहा है, जो कि चार हज़ार सॉरी फोर था साढ़े चार हज़ार से लेके फाइव थाउजेंड के रेंज पे। तो किसी को अगर फ्रेश एंट्री लेनी है as a long time investor, अगर, अगर ये कंपनी आपको अच्छी लगती है, ऑब्वियसली अच्छे लगना चाहिए। कंपनी की बात करें तो कंपनी आपको पता है मैन्युफैक्चरर है, किसमें processor, supplier, distributor, dealer, importer, exporter सब देखने को मिल जाता है रेंज ऑफ पॉलीकेमिकल में, जो कि एडिसिव में, जो कि यूज़ होता है फूड में, प्लास्टिक में, कॉस्मेटिक में, क्लॉथिंग में और भी बहुत सारे हमें चीज़ें में इसकी किस केमिकल का इस्तेमाल होते देखने को मिल जाएगा। अगर आप कंपनी के क्लाइंट को भी देखोगे तो बहुत बड़े बड़े हमें इनके क्लाइंट देखने को मिल जाते हैं। सो कंपनी के बिजनेस बाय बात करें तो बहुत ही शानदार कंपनी है ये, और ये कोई आज की कंपनी है, लगभग फिफ्टी ईयर्स से भी ज़्यादा इस कंपनी को हो चुका है, तो एक्सपीरियंस भी कंपनी के ऊपर बहुत ही ज़्यादा है। सो अभी भी ये स्टॉक टॉप लेवल से लगभग आप बस थर्टी सिक्स या उससे भी ज़्यादा आपको गिरावट देखने को मिल जाए। किसी को फ्रेश एंट्री लेनी है तो अगर ये कंपनी आपको अच्छे लगते हैं केमिकल इंडस्ट्री में तो आप इसके बारे में विचार कर सकते हो। और लॉन्ग टाइम के लिए अगर कोई शॉर्ट टाइम के लिए जाना चाहता है दोस्तों, बहुत ही शॉर्ट टाइम के लिए कि दस परसेंट, बारह परसेंट, पंद्रह परसेंट रिटर्न के लिए, तो उनके लिए मैं इतना ही कहना चाहूँगा कि स्टॉक एकदम बीच में खड़ा है। जब तक ये स्टॉक मतलब साढ़े चार हज़ार को निचले स्तर से ब्रेक ना करे तब तक बड़ी गिरावट नहीं आएंगे, और जब तक ये स्टॉक पाँच हज़ार को ब्रेक करके उसके ऊपर क्लोज ही ना दे तब तक बड़े तेज़ी नहीं आएंगे। तो इतना ही कहना चाहूँगा, अगर आपको शॉर्ट टाइम के लिए जाना है, लॉन्ग टाइम वाले ज़रूर खरीद सकते हो क्योंकि आपका विजन तो लॉन्ग टाइम का है, तो लॉन्ग टाइम में स्टॉक ऊपर ही जाने वाला है। जो शॉर्ट टाइम है दस या बारह पंद्रह परसेंट रिटर्न के लिए आए तो पहले वो पाँच हज़ार को ब्रेक कर दे, सस्टेन करे, तभी चाहो तो आप इसमें एंट्री लेने के बारे में विचार, तभी जाके इसमें एक बड़े तेज़ी आ सकता है। देन आखिरी स्टॉक है हमारा टाल ब्रोस। तो टाल ब्रोस की बात करें आज के दिन में एक अच्छे खासे तेज़ी देखने को मिला, लगभग दो परसेंट, सिक्स मंथ में वन फोर्टी फोर परसेंट, एक एक साल की बात करें तो लगभग वन ट्वेंटी वन परसेंट, और स्टॉक भागे जा रहे और भागे जा रहे और कंसिस्टेंसी जो इस स्टॉक में आपको तेज़ी देखने को मिल रहा है, इसके पीछे का रीज़न है कि कंपनी ने क्यू वन के साथ सडनली कुछ सोचा भी नहीं था, सरप्राइज देते कंपनी के मैनेजमेंट वन टू फाइव का स्प्लिट। तो जिनके पास है उनके लिए तो लॉटरी साबित हो चुका है क्योंकि उनको रिटर्न भी मिल चुका है और स्प्लिट भी, लेकिन जिनके पास है नहीं तो स्प्लिट के चलते ऐसे स्टॉक में मत जाना। किसी भी स्टॉक में अच्छे स्टॉक के साथ रहोगे तो उन स्टॉक में भी आपको इस प्रकार के अनाउंसमेंट देखने को मिल जाएगा।